नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। दिल्ली में कोविड अनलॉक के दौरान बाजारों में उमड़ी भीड़ पर हाई कोर्ट हुआ सख्त, कहा इससे तेज हो जाएगी थर्ड वेव। जी हां दोस्तों, कोविड 19 की दूसरी लहर का भयंकर कहर झेलने के बाद राष्ट्र राजधानी दिल्ली में अनलॉक शुरू हो चुका है, लेकिन इस दौरान सुरक्षा प्रोटोकॉल का बड़े पैमाने पर उल्लंघन देखा गया है। लोग बिना मास्क के घूमते नजर आ रहे हैं। इस पर हाईकोर्ट ने शुक्रवार को स्वतः संज्ञान लेते हुए कहा कि सुरक्षा नियमों का इस तरह उल्लंघन करने से तीसरी लहर तेज होगी और इसकी अनुमति नहीं दी जा सकती। दोस्तों, दिल्ली हाईकोर्ट ने इन हालातों को देखते हुए केंद्र और दिल्ली सरकार को इस संबंध में सख्त कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। कोर्ट ने यह भी कहा है कि दुकानदारों को जागरूक किया जाए और व्यापारी संगठनों के साथ इस मसले पर बैठकें की जाए ताकि लोग मास्क लगाए, लगाने, सोशल डिस्टेंसिंग रखने जैसे नियमों का सख्ती से पालन कर सकें। इसके साथ ही कोर्ट ने सरकारों से यह भी पूछा है कि लॉकडाउन खोलने के बाद कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए जारी नियमों का पालन क्यों नहीं किया जा रहा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कृषि कानूनों को रद्द करने के अलावा किसी भी प्रावधान पर कभी भी बात करने को हैं तैयार, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा। जी हां दोस्तों, नए कृषि कानूनों को लेकर केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मोदी सरकार का रुख साफ किया है। तोमर ने कहा है कि नए कृषि कानूनों से संबंधित प्रावधानों पर किसी भी किसान संगठन से और कभी भी बात करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा कि कोई कमी नहीं है, भारत सरकार किसानों से वार्ता करने को तैयार है। रिपील यानी कि निरस्त करने को छोड़कर एक्ट से संबंधित प्रावधान पर कोई भी किसान यूनियन आधी रात को बात करने को तैयार है तो नरेंद्र सिंह तोमर उसका स्वागत करेगा। भारत सरकार नए कृषि कानून से संबंधित प्रावधानों पर किसी भी किसान संगठन से और कभी भी बात करने को तैयार है। दोस्तों, किसान संगठन तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग पर अड़े हुए हैं, जबकि सरकार का कहना है कि वह जरूरत के अनुसार इसमें सुधार करने के लिए तैयार हैं। केंद्र सरकार ने कई बार संकेत दिए कि किसान संगठनों को सिर्फ इन कानूनों को रद्द करने से इतर कानूनी बिंदुओं पर बात करनी चाहिए, तभी बात आगे बढ़ सकती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कलकत्ता हाईकोर्ट में ममता बनर्जी की याचिका पर सुनवाई 24 जून तक के लिए टली। जी हां दोस्तों, कलकत्ता हाईकोर्ट ने शुक्रवार को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई 24 जून तक के लिए टाल दी है। दरअसल दोस्तों, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के नतीजे घोषित हुए डेढ़ महीने से ज्यादा हो गए हैं और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी सत्ता पर काबिज हो गई हैं, लेकिन वह नंदीग्राम में मिली हार को गलत बता रही है। चुनाव नतीजों के छियालीस दिनों बाद ममता बनर्जी ने नंदीग्राम सीट पर शुभेंदु अधिकारी की जीत को छियालीस दिन बाद कलकत्ता हाई कोर्ट में चुनौती दी है। हालांकि उन्होंने इसका ऐलान पहले ही कर दिया था। दो मई को पश्चिम बंगाल की चुनावी लड़ाई में शुभेंदु अधिकारी ने टीएमसी सुप्रीमो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को मात दी थी। चुनाव आयोग के आंकड़ों के मुताबिक नंदीग्राम सीट से शुभेंदु अधिकारी ने ममता बनर्जी को उन्नीस वोटों से हराया था। चुनाव में शुभेंदु अधिकारी को कुल एक लाख नौ हजार छह सौ तिहत्तर वोट मिले, जबकि ममता बनर्जी को एक लाख सात हजार नौ सौ सैंतीस वोट मिले थे। इसके बाद ममता बनर्जी ने ईवीएम मशीनों से छेड़छाड़ का आरोप लगाया था। इसके अलावा उन्होंने मतगणना में धांधली के भी आरोप लगाए थे, जिसे चुनाव आयोग ने बाद में खारिज कर दिया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राजस्थान कांग्रेस का विवाद खत्म करने में जुटी प्रियंका गांधी, नाराज सचिन पायलट से कर रही है बात। जी हां दोस्तों, राजस्थान में कांग्रेस पार्टी में चल रही आंतरिक कलह को खत्म करने की जिम्मेदारी अब खुद पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी ने ले ली है और सचिन पायलट के अलावा उनके समर्थकों से बात कर रही है। इस बात की जानकारी कांग्रेस महासचिव और राजस्थान के प्रभारी अजय माकन ने दी है। दोस्तों, कांग्रेस महासचिव अजय माकन ने सचिन पायलट और उनके समर्थक विधायकों की नाराजगी की खबरों को बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि पायलट के साथ पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी की बातचीत चल रही है। सचिन पायलट के साथ वह और कांग्रेस के संगठन महासचिव केशु वेणुगोपाल भी बातचीत कर रहे हैं। दोस्तों, सचिन पायलट और उनके समर्थक विधायकों के नाराज होने की खबरों के बारे में पूछे जाने पर कांग्रेस के राजस्थान प्रभारी ने कहा कि यह सब बातें बेबुनियादी है। उल्लेखनीय है कि पायलट हाल ही में कई दिनों तक दिल्ली में थे और फिर जयपुर लौट गए। ऐसे में अटकलें चल रही थी कि उनकी कांग्रेस के शीर्ष नेताओं के साथ मुलाकात नहीं हो सकी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, bihar में वैक्सीनेशन का खेल जून के 17 दिनों में आठ पॉइंट तिरानवे लाख गलत आंकड़े जोड़े ताकि टीकाकरण की रफ्तार ज्यादा दिखा सके। जी हां दोस्तों, कोरोना से मौत के आंकड़ों पर पर्दा डालने वाली bihar सरकार वैक्सीनेशन के आंकड़ों में बड़ा फर्जीवाड़ा कर रही है। सरकार ने जून के 17 दिनों में वैक्सीनेशन के आठ पॉइंट तिरानवे लाख फर्जी आंकड़े दर्ज कर दिए ताकि bihar वैक्सीनेशन की रफ्तार में देश के अन्य राज्यों से पीछे न छूट जाए। फर्जी आंकड़े एक दिन नहीं हर दिन जोड़े जा रहे हैं। 17 जून को जोड़े गए फर्जी आंकड़ों की संख्या बढ़कर 3 लाख से ऊपर चली गई है। दोस्तों, समाचार पत्र दैनिक भास्कर ने पड़ताल कर सरकार के इस फर्जीवाड़े का खुलासा किया है। सरकार की तरफ से हर दिन के वैक्सीनेशन का आंकड़ा जारी किया जाता है। हर दिन जानकारी दी जाती है कि एक दिन में कितनी वैक्सीनेशन हुई है और साथ ही अब तक राज्य में कितने लोगों का वैक्सीनेशन किया गया है। जानकारी उम्र और डोज के आधार पर होती है, लेकिन खेल तो दो दिनों के बीच के आंकड़ों में होता है जिसे पकड़ना मुश्किल है। गणित का नियम कहता है कि एक दिन पहले के कुल वैक्सीनेशन में आज के वैक्सीनेशन का डेटा जोड़ दिया जाए तो अब तक के कुल वैक्सीनेशन का डेटा सामने आ जाएगा, लेकिन इस डेटा में हर दिन बड़ा खेल किया जा रहा है। इससे दो दिनों के बीच के कुल आंकड़ों में बड़ा अंतर आ रहा है और कुल 17 दिनों में यह अंतर आठ लाख तिरानवे हजार को पार कर गया है, यानी कि आठ लाख तिरानवे हजार फर्जी आंकड़े कोरोना वैक्सीन लगाने के डाल दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान की भारत को फिर धमकी, कश्मीर में कोई कदम उठाया तो क्षेत्रीय शांति सुरक्षा को होगा खतरा। जी हां दोस्तों, हर समय कश्मीर का राग अलापने वाले पाकिस्तान ने अब भारत को धमकी दी है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को कहा कि अगर भारत ने कश्मीर में कोई और कदम उठाया तो पूरे इलाके की शांति और सुरक्षा खतरे में पड़ जाएगी। पाकिस्तान ने कश्मीर के संबंध में कोई और कदम उठाने के खिलाफ भारत को चेतावनी देते हुए कहा कि यह क्षेत्रीय शांति और सुरक्षा को खतरे में डाल सकता है। एक प्रेस वार्ता में पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता जाहिद हफीज चौधरी ने कहा कि भारत को कश्मीर में अपनी गैरकानूनी और अस्थिर करने वाली कार्रवाइयों पर फिर से विचार करना चाहिए। भारत और कश्मीर के मसले पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों का पूर्ण अनुपालन सुनिश्चित करना चाहिए। वहीं दोस्तों, पाकिस्तान की इस हरकत पर भारत ने भी प्रतिक्रिया दी है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने गुरुवार को मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, हकीकत को नहीं बदला जा सकता। सीमा पार आतंकवाद भी अस्वीकार्य है और किसी भी तर्क के जरिए इसे स्वीकार्य नहीं किया जा सकता। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर के लिए दिल्ली कितनी है तैयार, सीएम केजरीवाल ने एलजी को बताया पूरा प्लान। जी हां दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर के मद्देनजर की जा रही तैयारियों को लेकर शुक्रवार को उपराज्यपाल यानी कि एलजी अनिल बैजल के साथ बैठक की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने संभावित तीसरी लहर के मद्देनजर दिल्ली सरकार के एक्शन प्लान और रोड मैप पर एलजी से विस्तार से चर्चा की। दिल्ली सरकार द्वारा बैठक में गठित स्टेट लेवल टास्क फोर्स स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या में इजाफा करने और बच्चों के इलाज के लिए बाल चिकित्सा टास्क फोर्स पर मुख्य रूप से चर्चा हुई। साथ ही मुख्यमंत्री के PSA oxygen plant, cryogenic bottling plant, MLO storage plant, अस्पतालों में ऑक्सीजन और बेड प्रबंधन, दवाओं की व्यवस्था और वैक्सीनेशन को लेकर एलजी को जानकारी दी है। केजरीवाल ने एलजी को बताया कि दिल्ली सरकार संभावित तीसरी लहर के दौरान कम से कम सैंतीस हजार और अधिकतम पैंतालीस हजार केस प्रतिदिन आने की संभावना के आधार पर अपनी तैयारी कर रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर साधा निशाना, कहा पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़े तो बनती है बड़ी खबर। जी हां दोस्तों, केरल के वायनाड से सांसद और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी को लेकर केंद्र सरकार पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा है कि इस सरकार के कार्यकाल में विकास का यह हाल है कि जिस दिन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम नहीं बढ़ते तो ज्यादा बड़ी खबर बन जाती है। राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि मोदी सरकार के विकास का यह हाल है कि अगर किसी दिन पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़े तो अखबारों में आता है कि आज पेट्रोल डीजल के दामों में मिली राहत। जी हां दोस्तों, देश में इस वक्त पेट्रोल डीजल का बुरा हाल है। देश के कुछ हिस्सों में तो पेट्रोल के साथ साथ डीजल भी सौ रुपए को पार कर गया है। दोस्तों, राजस्थान के श्रीगंगानगर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ रुपए से ज्यादा हो गई है और यहां पर डीजल की कीमत सौ रुपए को पार कर चुकी है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल में फिर गरमाई सियासत। कोलकाता में BJP दफ्तर के बाहर लगे कैलाश विजयवर्गीय गो बैक के पोस्टर। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में हार के बाद भाजपा की राज्य इकाई में जारी उठापटक के बीच पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय के खिलाफ कोलकाता स्थित भाजपा कार्यालय के बाहर शुक्रवार को वापस जाओ के पोस्टर लगे मिले। सेंट्रल एवेन्यू स्थित पार्टी के प्रदेश मुख्यालय और हेस्टिंग स्थित दूसरे अहम भाजपा कार्यालयों में लगे पोस्टरों में पश्चिम बंगाल में भाजपा के प्रभारी विजयवर्गीय की तस्वीर है और उन्हें सेटिंग मास्टर बताया गया है। कुछ पोस्टरों में विजयवर्गीय और मुकुल रॉय के गले मिलते वक्त ली गई तस्वीर है, जो करीब साढ़े तीन साल तक भाजपा में रहने के बाद इस महीने के शुरू में तृणमूल कांग्रेस पार्टी में वापस लौट गए। एक समय मुकुल रॉय तृणमूल कांग्रेस में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बाद दूसरे सबसे कद्दावर नेता थे। हालांकि बाद में भाजपा कार्यकर्ताओं ने इन पोस्टरों को हटा दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सरकार की सख्ती के आगे झुका ट्विटर, संसदीय पैनल के सामने पेश हुए प्रतिनिधि। जी हां दोस्तों, भारत में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के दुरुपयोग और सरकारी नियम न मानने के मामले में आखिरकार ट्विटर को झुकना पड़ा है। ट्विटर इंडिया के प्रतिनिधि संसदीय पैनल के सामने पेश हुए, जहां पर सांसदों ने उनसे तीखे सवाल पूछे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के दुरुपयोग और अनुरोध के बावजूद कार्रवाई न करने पर ट्विटर का भारत सरकार के साथ टकराव चल रहा है। सरकार ने ट्विटर को मिलने वाला कानून संरक्षण भी हटा लिया है। इस मामले में सूचना तकनीकी से जुड़ा संसदीय पैनल ने ट्विटर इंडिया के प्रतिनिधियों को तलब किया था। सरकार के आगे झुकते हुए ट्विटर इंडिया के प्रतिनिधि शुक्रवार को पैनल के सामने पेश हुए। पैनल से जुड़े सांसदों ने ट्विटर के प्रतिनिधियों से पूछा कि क्या रूल लैंड को सुप्रीम मानना, यानी जिस देश में काम कर रहे हैं उस देश के कानून को सर्वोच्च मानना आपकी पॉलिसी नहीं है। इस सवाल पर एक प्रतिनिधि ने जवाब दिया कि हम केवल अपनी पॉलिसी मानते हैं। इस पर पैनल में शामिल सांसदों ने कहा कि वे जो कुछ भी कह रहे हैं उसे लिखित में दें। सांसदों ने उनसे यह सवाल भी पूछा कि उनकी भारत में नियुक्तियां कैसे हुई और वे महत्वपूर्ण निर्णय लेने या पॉलिसी बनाने में कितना अधिकार रखते हैं। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, ट्विटर पर भारत सरकार की यह कार्यवाही जायज है या फिर यह गलत है? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में इस महामारी की क्या है स्थिति। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया की बात की जाए तो पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा सत्रह करोड़ पिचहत्तर लाख चौबीस हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों मरने वालों की संख्या अड़तीस लाख चौवालीस हजार के पार है। दोस्तों इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित देशों की बात की जाए तो उनमें America, India, Brazil, France, Turkey, Russia, United Kingdom, Italy, Argentina आदि देशों का नाम आता है। वहीं दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्या है भारत में इस महामारी के ताज़ा हालात। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। दोस्तों भारत में इस वक्त तक कुल मामलों की संख्या दो करोड़ संतानवे लाख बासठ हज़ार को पार कर गई, जबकि दोस्तों मरने वालों की संख्या तीन लाख तिरासी हज़ार के पार है। पिछले 24 घंटे की बात की जाए तो पिछले 24 घंटों में बासठ हज़ार चार सौ अस्सी नए मामले सामने आए हैं। दोस्तों भारत में सर्वाधिक प्रभावित राज्यों की बात करें तो उनमें महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, दिल्ली, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उड़ीसा, गुजरात, मध्य प्रदेश अव्वल हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम विभाग की चेतावनी, देश के इन राज्यों में अगले कुछ दिनों में हो सकती है भीषण बारिश। जी हां दोस्तों, देश के मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून आगे बढ़ गया है। विभाग के अनुमान के मुताबिक गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में अगले कुछ दिनों में भीषण बारिश हो सकती है। देश के ज्यादातर उत्तर पश्चिमी हिस्सों को लेकर विभाग ने कहा है कि अगले दो दिनों में यहाँ पर तापमान में ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इसके बाद अगले चार से पांच दिनों में लगातार तापमान में वृद्धि होगी। इससे पहले राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में गुरुवार को कई इलाकों में मानसून से पहले की बारिश हुई, जिससे लोगों को गर्म मौसम से थोड़ी राहत मिली है। वहीं दोस्तों भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार न्यूनतम तापमान आज सामान्य से दो डिग्री कम 26.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री कम 35 डिग्री सेल्सियस रहा। दोस्तों शाम साढ़े चार बजे हवा में आर्द्रता का स्तर इक्यावन प्रतिशत था। वहीं दोस्तों मानसून की स्थिति की बात की जाए तो मानसून की स्थिति देश में फिलहाल के लिए ढीली पड़ गई है और जो मानसून पहले 10 दिन पहले आ रहा था अब उसका अभी तक कोई फिक्स्ड डेट नहीं है कि इस दिन तक इस तारीख को यह इस राज्य में पहुंच जाएगा। वैसे दोस्तों जैसे ही यह जानकारी सामने आती है हम वीडियो के माध्यम से आपको जरूर रूबरू कराएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, World Test Championship final India versus New Zealand बारिश के कारण पहले दिन का खेल हुआ रद्द, टॉस तक नहीं हो सका। जी हां दोस्तों, जिसका डर था आखिर वही हुआ। साउथैम्पटन के मौसम ने क्रिकेट प्रेमियों को निराश कर दिया। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल का पहला दिन बारिश के कारण धुल गया। साउथैम्पटन में लगातार बारिश से टॉस तक नहीं हो पाया और अंत में मैच अधिकारियों को पहले दिन का खेल रद्द करना पड़ा। जानकारी के मुताबिक अब शनिवार को अंठानवे ओवर का खेल होगा और अब यह मैच रिजर्व डे तक जाएगा। रिजर्व डे में पांच दिनों के गवाए हुए ओवर फेंके जाएंगे। दोस्तों अच्छी बात यह है कि साउथैम्पटन में दूसरे दिन बारिश के आसार कम है। मौसम विभाग के मुताबिक दूसरे दिन धूप खिली रह सकती है। ऐसे में क्रिकेट फैंस को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में गेंद और बल्ले की जंग देखने को मिल सकती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कोरोना वायरस को लेकर चाइना पर फिर भड़क उठे डोनाल्ड ट्रंप, बोले वायरस से हुई तबाही के लिए हर्जाना दे बीजिंग। जी हां दोस्तों, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कोरोना वायरस को लेकर चीन पर निशाना साधा है। ट्रंप ने बृहस्पतिवार को कहा कि भारत ने कोरोना महामारी की तबाही झेली है और इसके लिए सीधे तौर पर चीन जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि इस वैश्विक महामारी ने अमेरिका में भी कहर बरपाया है, लिहाजा चीन को अमेरिका को 10 अरब डॉलर का हर्जाना देना चाहिए। पूर्व राष्ट्रपति ने फॉक्स न्यूज को दिए साक्षात्कार में कहा कि चीन को केवल यूएस ही नहीं पूरी दुनिया को हर्जाना देना चाहिए।
डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीन को अमेरिका सहित पूरी दुनिया को कोरोना महामारी के लिए हर्जाना देना चाहिए। उन्होंने कहा कि देखिए कैसे चीन के किए की वजह से देश बर्बाद हुए, भले ही यह दुर्घटना क्यों न हो, लेकिन यह अक्षमता सहित कई सवाल खड़े करती है और इसके लिए चीन को जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ट्रंप शुरुआत से ही कोरोना महामारी के लिए चीन को दोषी ठहराते आए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मुकुल रॉय की विदाई की खतरे में शुभेंदु अधिकारी ने विधानसभा अध्यक्ष को दी अर्जी, दल बदल विरोधी कानून के तहत सदस्यता खत्म करने की की मांग। जी हां दोस्तों, सात दिन पहले यानी कि 11 जून को भाजपा से टीएमसी में लौटे मुकुल रॉय की विदाई की खतरे में है। पश्चिम बंगाल में विपक्ष के नेता और भाजपा विधायक शुभेंदु अधिकारी ने विधानसभा अध्यक्ष विमान बनर्जी को मुकुल की सदस्यता खत्म करने को लेकर अर्जी दी है। शुभेंदु ने अपनी अर्जी में दल बदल विरोधी कानून के तहत सदन में मुकुल रॉय की सदस्यता को अयोग्य घोषित करने की मांग की। भाजपा विधायक मनोज तिग्गा ने इस बात की जानकारी दी है। दोस्तों, भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे मुकुल रॉय और उनके बेटे शुभ्रांशु रॉय 11 जून को टीएमसी में शामिल हो गए। उन्होंने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनके सांसद भतीजे अभिषेक बनर्जी की उपस्थिति में करीब चार साल बाद घर वापसी की। इससे पहले 2017 में वे टीएमसी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, नए नाम के साथ बीटा यूजर्स के लिए आया पबजी, जहां से छोड़ा था गेम वहीं से फिर खेल पाएंगे। जी हां दोस्तों, दक्षिण कोरियाई वीडियो गेम डेवलपर क्राफ्टन ने battle grounds mobile India game को फाइनली भारत में रिलीज कर दिया है। इस गेम को गूगल प्ले स्टोर से बीटा यूजर्स ने डाउनलोड किया था। हालांकि कंपनी ने इसे बीटा वर्जन से भी अब हटा लिया है, यानी कि कुछ ही यूजर्स इस गेम को डाउनलोड कर पाएंगे। अब डाउनलोड करने पर यूजर्स को इंटरनल सर्वर एरर का मैसेज मिल रहा है। दोस्तों, क्राफ्टन का कहना है कि जल्दी इसे सभी यूजर्स के लिए रिलीज कर दिया जाएगा। कंपनी ने अपने फेसबुक पेज पर इसका टीजर भी जारी कर दिया है। इससे पहले ऐसी खबरें थी कि गेम 18 जून को रिलीज किया जा सकता है। दोस्तों, गेम में कुछ छोटे मोटे बदलाव किए गए हैं, जैसे कि गेम खेलने से पहले यूजर्स को कंफर्म करना होगा कि उनकी उम्र 18 साल या फिर उससे ज़्यादा है। इसके अलावा अब पहले जैसे खून का रंग लाल होता था, अब उसकी जगह उसे हरे रंग से डिनोट किया गया है। इसके अलावा पबजी मोबाइल की तुलना में इसके ग्राफिक्स थोड़े कम मज़ेदार हैं। हालांकि जब तक गेम को सभी यूजर्स के लिए जारी नहीं किया जाता तब तक ग्राफिक्स और दूसरे elyments के बारे में कहना जल्दबाजी होगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रोनाल्डो कोको कोला विवाद, भारतीय कंपनियां मौके का फायदा उठा रही। फेविकोल ने टैगलाइन दी, न बोतल हटेगी न वैल्यू घटेगी। अमूल कह रहा हमें कभी साइड नहीं किया गया। जी हां दोस्तों, दुनिया के जाने माने फुटबॉलर और पुर्तगाल टीम के कप्तान क्रिस्टियानो रोनाल्डो के गुस्से से कोको कोला को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। घटना के बाद अमेरिकी शेयर बाजार में कंपनी के शेयर 1.6 प्रतिशत गिर गए, जिसकी वैल्यू करीब तीस हजार करोड़ रुपए घट गई है। इधर भारतीय कंपनियां मौके का फायदा उठाकर क्रिएटिविटी एड बनाकर तारीफ बटोर रही है। गोंद बनाने वाली कंपनी फेविकोल और डेयरी कंपनी अमूल सहित अपस्टॉक्स ने एक विज्ञापन जारी किया है जो इन दिनों काफी चर्चा में है।
दोस्तों, फेविकोल ने अपने एड में टैगलाइन दी, न तो बोतल हटेगी और न ही वैल्यूएशन घटेगी। साथ ही सोशल मीडिया पोस्ट में कोको कोला का बिना नाम लिए लिखा, हाई नी मेरा कोको कोला कोको कोला, जो कि एक पॉपुलर हिंदी गाना है, उसका इस्तेमाल इसमें किया गया है। इसके अलावा दोस्तों, अमूल ने भी इसके लिए तरह तरह के मीम्स बनाए हैं जो भी काफ़ी चल रहे हैं। इसके अंदर अमूल ब्रांड कह रहा है कि हमको कभी साइड नहीं किया गया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह की सेहत बिगड़ी, ऑक्सीजन लेवल हुआ कम, डॉक्टर्स रख रहे हैं नजर। जी हां दोस्तों, भारत के महान धावक मिल्खा सिंह के स्वास्थ्य की जानकारी देते हुए पीजीआईएमईआर अस्पताल ने कहा कि शुक्रवार को उनका ऑक्सीजन लेवल स्तर गिर गया और उन्हें बुखार भी आ गया, लेकिन वह स्वस्थ होने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। मिल्खा सिंह का कोविड नाइन्टीन परीक्षण बुधवार को नेगेटिव आ गया था, जिसके बाद उन्हें कोविड आईसीयू से सामान्य आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया था और डॉक्टरों की एक टीम उनके स्वास्थ्य पर नजर रख रही है। दोस्तों, अस्पताल के सूत्रों ने शुक्रवार को कहा कि उन्हें गुरुवार की रात को अचानक बुखार आ गया और उनका ऑक्सीजन का स्तर भी गिर गया। डॉक्टरों की टीम उनके स्वास्थ्य पर नजर रख रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, मिल्खा सिंह इस वक्त इक्यानवे वर्ष की उम्र में हैं। वहीं पिछले महीने ही उनकी पत्नी निर्मल कौर, जो कि पिचासी साल की थी, उनका कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया। तो दोस्तों, यह थी अभी तक की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दोस्तों, आपको बताना है रामायण के अनुसार रावण के विमान का नाम क्या था। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं इस सवाल का जवाब तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।